हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। यह है madhya pradesh का number one channel for daily current affair. दोस्तों, आज है 20 मई 2019 और यह हमारी एक सौ सत्तावनवीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारतीय नौसेना ने हाल ही में किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो इसका सही ऑप्शन है एम आर एस ए एम। हाल ही में भारतीय नौसेना ने M R S A M missile का सफल परीक्षण किया है। दोस्तों, यह मध्यम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। डीआरडीओ और भारतीय नौसेना और इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने साथ मिलकर इसका परीक्षण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने विकिपीडिया पर प्रतिबंध लगाया है? तो इसका सही ऑप्शन है चीन। हाल ही में चीन में विकिपीडिया पर प्रतिबंध लगाया गया है। दोस्तों, चीन में विकिपीडिया को ग्रेट फायरवॉल के नाम से जाना जाता है। चीन में गूगल, फेसबुक और लिंक्डइन जैसी वेबसाइट पहले से ही बैन है और अब ये विकिपीडिया भी चीन में बैन किया गया है। दोस्तों, आपको विकिपीडिया के बारे में बता दें, इसकी स्थापना 15 जनवरी 2001 को जिमी वेल्स और लॉरी सेंगर ने की थी। इसमें 303 लैंग्वेजेस हैं। दोस्तों, अब बात आई है चीन की, तो आपको मैप में चीन के बारे में बता दें। मैप में ये जगह चीन को दर्शाती है। चीन की राजधानी है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। तो इतना आपको चीन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में भारतीय नौसेना ने सेवा चयन बोर्ड का उद्घाटन किया है? तो इसका सही ऑप्शन है कोलकाता। हाल ही में कोलकाता शहर में भारतीय नौसेना ने सेवा चयन बोर्ड का उद्घाटन किया है। दोस्तों, यहीं से डायमंड हार्बर नामक जगह पर इस बोर्ड का उद्घाटन नेवी के चीफ सुनील लांबा ने किया है। उत्तर पूर्वी और पूर्वी भारत के लोग, छात्र और उम्मीदवार जो नौसेना में शामिल होने के लिए इस केंद्र पर आ जा सकते हैं। दोस्तों, यह नौसेना का पांचवा चयन बोर्ड है।
दोस्तों, अब बात आई है भारतीय नौसेना की, तो आपको इसके बारे में बता दें, भारतीय नौसेना की स्थापना 1612 ईस्वी में की गई थी। इसका आदर्श वाक्य है साम नो वर्णः और हाल ही में नौसेना के चीफ एडमिरल हैं सुनील लांबा। तो इतना आपको भारतीय नौसेना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीएसआई अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक ग्रेफाइट का भंडार है? तो इसका सही ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में ग्रेफाइट का सबसे ज्यादा भंडार है। यह रिपोर्ट हाल ही में जीएसआई द्वारा जारी की गई है। दोस्तों, आपको बता दें यह देश का 35% भंडार सिर्फ अरुणाचल प्रदेश राज्य में है। दोस्तों, हम बात करते हैं जीएसआई की, ये क्या है इसके बारे में आपको बता दें तो जीएसआई का फुल फॉर्म होता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में की गई थी। दोस्तों, यह जमीनी सर्वेक्षण, हवाई व समुद्री सर्वेक्षण के द्वारा खनिज संसाधन का आकलन करता है। इसके अलावा यह भूकंप गतिविधियों का अध्ययन, प्राकृतिक आपदा और हिमखंड विज्ञान की क्षेत्र में अध्ययन करता है। तो इतना आपको जीएसआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अब बात आई है अरुणाचल प्रदेश की, तो आपको बता दें मैप में ये जगह अरुणाचल प्रदेश को दर्शाती है। अरुणाचल प्रदेश की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। गवर्नर हैं बी डी मिश्रा, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और राजधानी है ईटानगर। तो दोस्तों, इतना आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। सात वर्ल्ड कप खेलने वाली दुनिया की पहली महिला कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है जूसियर फॉर्मेगा। जूसियर फॉर्मेगा दुनिया की ऐसी पहली महिला हैं जिन्होंने सात महिला वर्ल्ड कप खेले हैं। दोस्तों, ये ब्राजील टीम में मिडफील्डर हैं और इनकी उम्र 41 वर्ष है। अगले महीने फ्रांस में महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप होना है जिसमें ये खेलेंगी। दोस्तों, अभी ये महिला फुटबॉल में सबसे उम्र दराज खिलाड़ी है और सात वर्ल्ड कप खेलने वाली दुनिया की एकलौती महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस करोड़ फॉलोवर वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। विराट कोहली दस करोड़ फॉलोवर वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बने हैं। सोशल साइट पर सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले क्रिकेटर बने हैं विराट कोहली। दोस्तों, फेसबुक पर तीन दशमलव सात करोड़ फॉलोअर्स हैं और ट्विटर पर दो दशमलव नौ चार करोड़ फॉलोअर हैं। इंस्टाग्राम पर तीन दशमलव तीन पांच करोड़ फॉलोअर हैं। दोस्तों, ये अभी भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान भी है और 10 करोड़ फॉलोअर वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसी कान फेस्टिवल में अवार्ड दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अच्युतानंद द्विवेदी। हाल ही में अच्युतानंद द्विवेदी को कान फ़िल्म फेस्टिवल में अवार्ड दिया गया है। इन्हें इंटरनेशनल सेक्शन में अवार्ड दिया गया है। तीन मिनट की फ़िल्म सीड मदर को यह अवार्ड अच्युतानंद द्वारा बनाई गई फ़िल्म है और इसके लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। दोस्तों, कान का बहत्तरवा आयोजन हाल ही में शुरू हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में सिखों को कृपाण रखने का अधिकार मिला है? तो इसका सही ऑप्शन है ब्रिटेन। हाल ही में ब्रिटेन में सिखों को कृपाण रखने का अधिकार प्राप्त हुआ है। दोस्तों, ब्रिटेन सरकार ने चाकूबाजी की बढ़ती घटनाओं पर रोक लगाने के लिए संसद में नया हथियार विधेयक पास किया है। कृपाण रखने के साथ विधेयक में यह भी लिखा गया है कि धार्मिक काम करते समय तलवार को रखने का अधिकार भी सिखों को दिया गया है। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिखों को कृपाण रखने का अधिकार ब्रिटेन में मिला है। तो आपको मैप में ब्रिटेन के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह है ब्रिटेन को दर्शाती है। दोस्तों, ग्रेट ब्रिटेन की सबसे लार्जेस्ट सिटी है लंदन। तो इतना आपको ब्रिटेन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला स्मार्ट एसी पोलिंग बूथ कहां बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में देश का पहला स्मार्ट एसी पोलिंग बूथ बनाया गया है। दोस्तों, इस केंद्र का नाम कंचन बाग है। साथ ही दृष्टिहीन, दिव्यांग और बुजुर्ग को ले जाने और मतदाताओं को इकट्ठा करने के लिए, छोड़ने के लिए वाहनों का भी उपयोग किया गया है इस पोलिंग बूथ पर। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो आपको इंदौर की कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। मिनी मुंबई, इंद्रपुर, अहिल्याबाई नगरी और होलकर नगरी के नाम से भी इंदौर को जाना जाता है। चंबल, शिप्रा और खान यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। दोस्तों, देश का एकमात्र शहर है जहाँ आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई थी। गेहूँ अनुसंधान केंद्र और देश का पहला डेंटल कॉलेज यहीं पर बनाया गया है। दोस्तों, राष्ट्रीय सोया अनुसंधान केंद्र, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ये इंदौर में ही स्थित है। राज्य का एकमात्र नर्सिंग महाविद्यालय और मध्य प्रदेश वित्त निगम मुख्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली भी इंदौर ही है। राला मंडल वन्यजीव अभ्यारण्य भी इंदौर जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में international institute of fashion technology का कार्यक्रम आरंभ 2019 शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में हाल ही में यह कार्यक्रम आरंभ 2019 शुरू हुआ है। दोस्तों, इस कार्यक्रम में फ्रोजन थीम के तहत बर्फ पर जमी हुई दुनिया का चित्रण किया गया है। साथ ही अलग-अलग थीम पर प्रतियोगिता भी रखी गई है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। दोस्तों, भोपाल को झीलों के शहर के नाम से भी जाना जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, देश की सबसे बड़ी मस्जिद, जिसे हम ताजुल मस्जिद के नाम से जानते हैं, यह भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, मोती मस्जिद, इस्लाम नगर और शमसगढ़ में जैन प्रतिमाएं स्थित है। दोस्तों, इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय भी भोपाल में ही स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भी भोपाल में ही लगाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क है भोपाल। दोस्तों, एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों मौतें हो गई थी भोपाल में। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरोजगारों के लिए Madhya Pradesh के किस जिले में महाअभियान चलाया जाएगा? जिसका सही ऑप्शन है सिंगरौली। सिंगरौली में बेरोजगारों के लिए Madhya Pradesh में एक महाअभियान चलाया जाएगा। दोस्तों, यहाँ के कलेक्टर ने जिले में हर हाथ में काम मिले, रोजगार के लिए कोई भी युवक बाहर ना जाए, महिलाओं के लिए स्वावलंबी बने, इस उद्देश्य से यहाँ के कलेक्टर के वी एस चौधरी ने एक विशेष योजना बनाई है। दोस्तों, अब ये अभियान सिंगरौली में चलाया जाएगा, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सिंगरौली के बारे में बता दें। 24 मई 2008 को सीधी से विभाजित होकर यह जिला बना था। दोस्तों, एनटीपीसी का मुख्यालय सिंगरौली में ही है। Madhya Pradesh की ऊर्जा राजधानी के नाम से सिंगरौली को जाना जाता है। पूर्वांचल प्रसिद्ध नाम है, कोयला भंडार के लिए प्रख्यात है देवसर। दोस्तों, इतना आपको सिंगरौली के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में Madhya Pradesh के राज्य महाधिवक्ता कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है राजेंद्र तिवारी। हाल ही में Madhya Pradesh के वर्तमान में महाधिवक्ता हैं राजेंद्र तिवारी।
दोस्तों बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, किस जिले में हजारेश्वर मेला लगाया गया है? तो उसका सही ऑप्शन था श्योपुर। श्योपुर जिले में हजारेश्वर का मेला लगाया गया था। आज का क्वेश्चन है, madhya pradesh में बिजली कंपनी ने सेवाएं बेहतर देने के लिए कौन सा नंबर जारी किया है? तो ये क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दें। और दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम madhya pradesh से करंट अफेयर से रिलेटेड जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हम आपके साथ madhya pradesh का नेक्स्ट वीडियो कल लेकर आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।